प्रारंभ करते हैं फ़िरोज़ तुगलक के बारे में। फ़िरोज़ शाह तुगलक तेरह सौ इक्यावन से तेरह सौ अट्ठासी ईस्वी तक इसके बारे में। अभी तक मोहम्मद बिन तुगलक के बारे में देखा था। अब उसके आगे फ़िरोज़ तुगलक के बारे में, उसकी नीतियों के बारे में प्रारंभ करते हैं। फ़िरोज़ तुगलक के प्रारंभिक जीवन से शुरुआत करते हैं। इसका जन्म 1309 ईस्वी में हुआ था। गियासुद्दीन तुगलक के छोटे भाई रज्जब का पुत्र था। इसकी माता पूर्वी पंजाब के हिसार ज़िले के आबोहर के भट्टी राजपूत राजा रणमल की पुत्री थी। स्वाभाविक तौर पर बलपूर्वक विवाह किया जाता है। कहा जाता है जब काजी तुगलक दीपालपुर का सूबेदार था, उस समय इसने रणमल पर दबाव डाला। रणमल ने इसे प्रस्ताव को ठुकरा दिया और तब गाजी मलिक ने रणमल को परेशान किया और अंत में लड़की ने अपने पिता से कहा कि यदि मेरे दिए जाने से परिवार का नाश बच सकता है तो मुझे यह प्रस्ताव स्वीकार है। फिरोज इसी विवाह से उत्पन्न हुआ था। मोहम्मद तुगलक को अपने इस चचेरे भाई से प्रेम था, इसीलिए राज्य के शासन में अपना महत्वपूर्ण स्थान दिया। वह उत्तराधिकारी भी इसे बनाना चाहता था। जिस समय 20 मार्च तेरह सौ इक्यावन को मोहम्मद तुगलक की मृत्यु हुई, उस समय फिरोज शाह थट्टा में था और शाही फौज को उसके शत्रु तागी और उनके किराए के टट्टू मंगोलों ने, जिन्हें मोहम्मद ने, मोहम्मद अर्थात मोहम्मद तुगलक ने सहायक सैनिकों के रूप में भर्ती कर लिया था, घोर कष्ट पहुंचाया। इसलिए अपने को अराजकता की दशा में देखकर उसने एक नेता का संकल्प किया जिससे कठिनाइयों से मुक्त हुआ जा सके। चूँकि मोहम्मद बिन तुगलक की इच्छा फिरोज को अपना उत्तराधिकारी बनाने की थी, इसलिए सब लोगों की दृष्टि उस पर पड़ी। एक छोटा सा बल दल था जो अल्पवयस्क भांजे के पक्ष में था, किंतु अमीरों ने इसका साथ दिया और कहा कि प्रौढ़ व्यक्ति को हम चाहते हैं कि वह बने सुल्तान, और फिरोज से मुकुट धारण करने के लिए कहा। यह शेखों, अमीरों, उलेमाओं से मिलकर उन पर दबाव डालता है। अंत में उनकी प्रार्थना स्वीकार करके और थट्टा में शाही खेमे के निकट ही 22 मार्च तेरह सौ इक्यावन को अपना राज्याभिषेक करवाता है और फिर सुल्तान ने सेना में व्यवस्था कायम की और उसे शत्रु से बचा करके फिर दिल्ली को प्रस्थान करता है। इसने अपने आप को एक सुल्तान के रूप में ढालने का पूरा प्रयास किया। कहा जाता है कि जब यह सुल्तान बना तो उसी समय समाचार मिला कि मोहम्मद बिन तुगलक के बेटे नाइब ख्वाजा ए जहाँ को किसी मंत्री ने सुल्तान बना दिया है, तो वहाँ के लोगों ने खुद उसका विरोध किया क्योंकि वह अल्पवयस्क था।
मंत्री ने भी समर्पण कर दिया जो ख्वाजा जहाँ को बैठा रखा था, छोटे से बच्चे को सुल्तान के रूप में। सुल्तान ने उसे क्षमा कर दिया, लेकिन अमीरों और सेना के पदाधिकारियों के भड़काने पर सुनम और समाना के सूबेदार शेर खां के अनुयायियों ने उसका वध कर दिया और फिरोज निष्कंटक साम्राज्य का सुल्तान बन गया। यह पहला ऐस, ऐसा सुल्तान था जो ऐसी माता से उत्पन्न हुआ था जो विवाह से पहले गैर मुस्लिम रह चुकी थी। दूसरा यह कि यह सुल्तान प्रसिद्ध सैनिक हो ऐसा कुछ समझ में नहीं आता। यद्यपि कुछ लोग इस तरह आरोप लगाते हैं कि बहुत सैनिक दृष्टि से अच्छा नहीं था, लेकिन इसका कोई अर्थ नहीं है। हम इसकी शासन व्यवस्था की बात करें, शासन नीति की बात करें तो यह फिरोज शाह तुगलक अगस्त महीने में तेरह सौ इक्यावन ईस्वी के अंत में कभी राजधानी दिल्ली में प्रवेश करता है और अपने प्रधानमंत्री के रूप में मलिक एक मकबूल, मलिक ए मकबूल को नियुक्त करता है। उसे खाने जहाँ की उपाधि देता है। इसका भी एक अलग इतिहास था, जिस तरह से फ़िरोज़ तुगलक एक हिंदू क्षत्रिय की माँ से के गर्भ से पैदा हुआ था, उसी तरह इसका प्रधानमंत्री मलिक मकबूल भी माना जाता है कि तेलंगाना का एक ब्राह्मण था, जो बाद में मुसलमान हो गया था। और इसने बहुत अधिक काम किए जो फिरोज का नाम ऊँचा हुआ। फिरोज ने अपनी प्रजा को प्रसन्न करने के लिए प्रयास किया। राजकीय ऋण चुका दिया गया और खाने जहाँ द्वारा अपने उम्मीदवार की स्थिति दृढ़ करने के लिए राजकोष में से लुटा दिए गहन धन को फिर से प्राप्त करने का प्रयास नहीं किया। यह कट्टर सुन्नी वर्ग का विश्वास पात्र था, इसलिए इसे बहुत विरोध करने की बात नहीं थी। इसके पूर्वजों की भी बात नहीं थी, दास प्रथा की बात नहीं थी कि यह दास रहा हो। फिरोज अपने को राज्य का ट्रस्टी और जनता की भलाई के लिए जिम्मेदार समझता था। यह सांप्रदायिक राज व्यवस्था के सिद्धांत की स्थापना करता है और अपने को मुस्लिम वर्ग का वास्तविक शासक समझता है। उसी के लिए वह प्रयास करता है बढ़ने के लिए। फिरोज ने पहले राज्य की संपूर्ण जनता के लौकिक शासक के रूप में और दूसरे मुस्लिम जनता के लौकिक तथा धार्मिक शासक के रूप में और कुछ हद तक प्रजा की भौतिक उन्नति करने और सुन्नी इस्लाम की प्रतिष्ठा करने और महत्व बढ़ाने में सफल हुआ। इस समय दिल्ली की स्थिति बहुत ख़राब थी, अनैतिकता बढ़ा हुआ था। दक्षिण भारत, बंगाल, सिंध, राजस्थान, यह प्रदेश स्वतंत्र हो गए थे मोहम्मद बिन तुगलक के समय में। अंतिम समय में फिरोज तुगलक को इन्हें जीत करके ही अपने अधीन कर सकता था।
लेकिन कहा जाता है कि फिरोज में उच्च कोट की सैनिक प्रतिभा और रोबदाब कायम करने की शक्ति का अभाव था। इसलिए दक्षिण और राजस्थान की फिर से विजय करने का उसमें विचार नहीं आया। बंगाल और सिंध को दिल्ली के अंतर्गत लाने में उसमें बहुत ढिलमिल प्रयास किया, उसमें सफलता भी नहीं मिली। इसके देखा जाए तो इसका जो सबसे बड़ा काम है वो है तरह तरह के सार्वजनिक कार्य, राजस्व व्यवस्था, जहाँ से यह प्रसिद्ध होता है। कहते हैं कि यह चाहता था कि जनता को विश्वास में लिया जाए, इसीलिए इसने जो तकाबी ऋण दिया गया था उसे रद्द कर दिया, यानी उसे माफ़ कर दिया। तकाबी ऋण जो दिया गया था, कृषि के लिए जो ऋण दिया जाता उसे तकाबी ऋण कहा जाता था। खेती करने के लिए हल, बैल, बीज खरीदने के लिए, उसे बुआई करने के लिए तकाबी ऋण के अंतर्गत आता था। इसने अपने पदाधिकारियों के वेतन भी बढ़ा दिए और सबको अपने प्रांतीय सूबेदार, सुल्तान के इलाके के लोगों को जो आय व्यय का हिसाब देने जाते थे तो उन पर शारीरिक दबाव डाला जाता था, यानी जोर ज़बरदस्ती की जाती थी, नहीं इतना नहीं इतना दो, अधिक दो। फिरोज ने इसे भी बंद कर दिया। इसने संभावित आय व्यय का एक कच्चा चिट्ठा तैयार करवाना स्वीकार किया, जिससे एक अनुमान लगाया जा सके कि हमारे राज्य में कितनी आय है। और इस कार्य के लिए ख्वाजा हिसामुद्दीन ख्वाजा हिसामुद्दीन नामक एक राजस्व अधिकारी नियुक्त कर दिया गया। वह प्रांतों का दौरा करता है, राजस्व अभिलेखों का निरीक्षण करता है और अंत में छः वर्ष के परिश्रम के बाद खालसा भूमि का राजस्व छः करोड़ पचासी लाख टंका निश्चित करता है। खालसा भूमि यानी मुख्य रूप से ज़मीन की जो उत्पादन था उससे जो आय होती थी वो छः करोड़ पचासी लाख माना।
फिरोज के जितने भी राज्यपाल थे, उनमें राज्य के शासन के अंतर्गत भूमि से इतनी ही आय होती थी। इसने भूमि की नाप करवाना और उपज के अनुपात अनुसार अनुमान लगाना बंद कर दिया। यह पुराना अनुभव था फिरोज का। फिरोज ने जो भूमि नाप करके राजस्व निर्धारित की जाती थी, उसे छोड़ दिया और स्थायी रूप से भूमि कर निश्चित कर दिया। यह एक अच्छी व्यवस्था लागू की, स्थायी रूप से भूमि कर निश्चित करने की। कहा जाता है जो सबसे महत्वपूर्ण कार्य है कि इसने 24 कष्टप्रद करों को हटा दिया, जिसमें मकान और चरागाह कर भी शामिल थे। बाकी इसने चलने दिया और इसने पाँच कर केवल चलने दिया, खराज, खम्स, जजिया, जकात और उश्र। अब इसके आगे आगे राजस्व नीति को हम फिर अगले वीडियो में भी देखेंगे। तब तक के लिए यहीं पर इसे रोकते हैं। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you. बहुत बहुत धन्यवाद।